शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मैं तो स्वागल रही कुवारे पैने दुलवन पे के सरिया बालं आवो हमारे देश कोई जोखम की बात तो नहीं है बेचसा जोखम तो घणा है ठाकूर साके दोनों फेफडे एकदम जरजर हो गए दिन राथ हुका फूख फूख के इनके फेफडे सूख गए इसी कारण इनका ताप हर दिन घणा बढ़ रहा है पापू थीत तो हो जाएंगे ना वैचसा होने को तो हो जाएंगे पर धीरे धीरे इनका शरीर जवाब देना शुरू करतेकों और फिर दिमाग को एसर शुरू हो जाएंगे माने इनकी आप दास चली आवे आज की बाद कल बूल जानाएंगे यह माताच्वारा मारे स्वाक की रक्षा करनाएंगे वैचसा थागुर साणे मचालों आप चिंता ना करों देवी मा की किरपास है महारे पास संजीवनी बूती है जिससे थागुर साप की आयू दूगनी हो जावेगे तो वैचसा देर ना करों जल्दी से जल्दी मारे मेंद को बस आप पिशे देगे कितना पैसा वैचसा बूती संजीवनी है एकदम रामबान इलाज यो आच हजार लागेगे आच हजार अरे इतना पैसा खरस कंड़ी के जरूरत है गिसो जा तु वैदरा जी को बार छोड़ करके आप थोड़ा सा काड़ा बढ़ा कर मारे को पिला दे तो चार देना वे बिल्कुल ठीक हो जाओंगा अरे ठाकूसा आपरो पिशे की चिंता काई हो रही आपरी रुकमी बड़ी हवेली पर राज कर रही अब आप संजीवनी बूटीतों के पुरा गेड़नार परवत थरीच सको अरे तारा दिमाग हरा हो गया है कि इतना पैसा कठे से लाओ गया आप उसकी चिंता नहीं करो जी आप मसा आराम करो माताजी माराज को ही ना कोई रास्ता जरूर दिखावेंगी बड़ी बड़ी बड़ाने की दाया एक कर मैं पीसे बिजवाती हूँ कम से कम दो हजार रुपे पहले भिजवाना बाकी का दो देना जी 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 मैं आपी आओं रसाल थारा यह एसान रहेगा मारे उपर मेग की बिनिणी को नया जीवन दियो है तुने कोई पड़ा काम ना किया दादिसा भूग तो दुख से बढ़कर हूँए और एक ना एक दिन वो सारे दुखो को मात करके छेना चिखाई देवे हाँ और थारे से अच्छा यह बात और कौन चाथ सके कि भूग कितनी बड़ी चीज हो वे गरीब घर से बिंदनी लाने का यही तो फाइदा हो गया ना के कह रहे है चंचल जाने है न अब यह इस घर की बिंदनी है इस से इस तरह से बात करके अपड़ी आपको छोटा साबित ना करो हलो मैं गीसू बोल जया हूँ कौन गीसू अरे मैं गीसू उन्हें रसाल जी जी से बात करनी है विंदनी थारे लिए किसी गीसू का फोन गीसू महारा छोटा भाई है अच्छा महारे को तो ऐसे छोटे लोग यादी न रहे हैं किसू जी जी आज भी वैच्छा आये थे फिरसे पापो की तब्रित खराब होगी के पोलना के खा वैच्छा ने वो कह रहे थे कि कोई पांस अजार वाली संजीवनी बूटी पिलाकर ही पापू ठीक हो सके हैं पांच अजार के बाते बेंड़ी थारे पापो की तब्रित पांची खराब होगी के पीशों की जरूत है तुम बेश्वाते ना वो फैच्छा ने पांच अजार मांगे लेकिन मा कुछ ना कुछ इंतजाम जरूर कर देगी आप चिंतना करो पांच अजार रुख मी यहले बारा सुर्पए आनने कोड़ी कोड़ी करकर जबांगी थे यहले खीशों की बिंदरनी वास्ते बढ़ाए थे पर खीशों की बापू ठीक हो जावेंगे तो ऐसे चार जोड़ी बढ़ाओंगी तूने बेचकर रहसा को तोहसार उपए दे दी जो हरे मैं बिलकुल ठीक हो काई इतना पेशा खरसी रहाँ मारे को बस थोड़ा सा काड़ा बना करके दे दो सब भी को जाएगा नहीं जी पिसे आपकी जान से बढ़े है के आप तो बस अराम करो जी तुछल दीजा की सूने भी साथ लेजा अरे तू क्यों बाई आप घंड़ कामा घंड़ कामा धोगड़ का किसा धोगड़ का किसा धोगड़ का किसा अरे अरे, आप कही उठ रहे हो, आप आराम करो, थोड़ी देर पहले वैजसा मिले थे, उन्ही से पता चला, कि मदन सारी तबियत ठीक ना है, इसलिए हाल जानने चली आई, काकिसा, जो घटनो तो घट केयो, दीवरसा कह रहे थे, कि पुरानी बातों को याद करके रिस्ता क् कठा करें, हाँ, बात तो सोलाने सही है, काकिसा प्रसाल को क्यों नहीं बुला लेती, आपको मदद मिल जाएगी, वैसे प्रसाल की नाने की तबियत तो ठीक है न, अरे जाना, वैसा थारी बार देख रहे होंगे, जल्दी जाओ दवाई लेकिया, अरे वैसा की तो अब उम अपताल में, एक नया डाक्टर आगियो है, उसके हाथों में बड़ा गुन है, माताजी महराज उसका भला करे, मारे घुटनों का इतना पुराना दर, देखते ही देखते खी कर दियो है, और पीसा भी घणाना लेवे है, हाँ, काका साब, आप उस डाक्टर को क्यों नहीं अरे डाक्टरों का भी भगवान की तरह हो बे, जितना विश्वास करो, उत्रना फल मेले, और मारे को तो वेच्छा पर विश्वास है, और कितनी परिक्षा लोगी माताजी महराज, अरे पाप उडे, ऐसा कोई पाप पिढ आखे है, जिसके कार रोड़ा है, माताजी जिसके के ठीट हमाहा है, जिक पिसा मेला तो बहरें बापू का इलाज आँ पावे सिंही और किसो तो मारे से बधत की याज लगाये बेटा, मैं इस्टाए पिसा मेला तो ने कर आँ, किसे मांगो, कुछ का भूबाता जी माराज हाँ हाँ उठाले उठाले ये पीसा थारे और थारे उस भिक्मंगे परिवार के लिए तो है के हुआ पींदनी साग को सच कणवाना क्यों है पहले तो थारी पहन को काटा बना के इस हवेली की मचली पास ले और फिर फिर जब उस वस्चली के चक्कर में डूबड़े की बारी आई तो थारे पाफने थारे को जाल बना के बिचाती हो मैं आपके पास इस रिष्टे की भीक मांगने ना आई थी तरसा बड़े ठाकूर्स आये थे हमारे बापो के पास हारा हाथ मांग रहें क्योंकि थारे उस चाल सास बापोड़े हमारे पास और कोई चारा ना छोड़े था तो उस विचारी कमर को दोखा दे सके मासा को दोखा दे सके पर मारे को ना अच्छी तरह से ठाण को कि यह सारी चाल थारे और थारे बापो की इस बार जब तु राजाओद गई तो यही खिच्री पका कर आये ना कि हवेली वालों से कैसे पैसे अठने इसलिए तो थारे बापा साने के तुरान बादी थारा बापो बिमार पड़ और सिर्फ अपनी चोली बाते रहूँ प्राचान, क्या वो? बापो की चिंता वोरी क्या लोग यह 10,000 रुपे हैं अभी के अभी नंद काका है या सुरेंदर के हाथो राजोग पिजवा देते हैं ताकि शाम तक तुम्हारी माँ के हाथों में पहुंचे है अगर और पैसे चाहिए तो तो तुम मुझसे बेजे जक मांग सकते हो रसाल इस पीसा थारे और थारे उस भिकमंगे परिवार के लिए थे हैं अब अपने सासरे से यह पीसे ले जाकर अपने पाप का इलाज कर तुम्हारी तासार पिना मांगे पीसे देकर आरे और बापू का बाण बढ़ादी होया आपने पर मैं ये पीसे ना ले सको क्यों? इसकी कोई चरूरत ना है मारी माँ कही ना कही से इंतजाम कर लेगी रसाल, तुमने मेरी मासा के लिए इतना कुछ किया और फिर दीब भाई सा की इतनी बड़ी गालती को माफ किया जै में तुमारी बापो के लिए इतना भी नहीं कर सकता? आपका इतना सोचडाई मारे वासते बहुत दे कोछा पन्द, बारे को माफ कर दीजे मारे को धरम संकट में ना डाले कोछा बारे बापो का इलाज माग करवा लेगी सोच लो रहे साल, तुम मना करोगी तो मासा को भी पुरह लगेगा? ठीक है फेर, नहीं चलता हूँ केhesदा아서 मांने नहीं लिए पूरवशन में उनकर आपेगा, आपीछ जना दूखा, जिरेना आपेगा एवा ङराव, को अगतेर हूँ को ओए आपेगा आपा नहीं हरी अगा आपेगा लायआपा ख्राइब? जिन काम है, मुझे जाना ही पड़ेगा. जीवन किसी के वास्ते ना रुक है, रणवीर. अपनों कर्म तो करनों ही पड़े है. जी. मैं चलता हूँ, लेकिन चलती आने की कुशिश करूँगा. रणवीर. जी. परसो मेक की शोग भी नाए की रस्म है. जी. ताइसा ने बताया था. इस रस्म के वास्ते, धारी बिंदली के पेर वालों का होना बहुत जरूरी है. खासकर धारे ससूर, ठाकूर मदन सिंग का. और उन्हें ने उता देने, धारे को खुच जाना होएगा. मेरा जाना जरूरी है दाइसा. रस्म है, बेटा. जी. ठीक है, मैरा जोच चला जाओगा. दादी साब, मैं ने उता केवल ठाकूर मदन सिंग कोई दोंगा. जैसे थारी मर्ची, बेटा. अगर तू नहीं जावेगा, तो रुकमी नहीं आवेगे. रसाली थारे साथ सारी रस्मेन निभावेगे. जै, चलता हूँ. रजवद की हवा में अचाना कितनी खुश्वू कहां से आगई. छोड मारा रस्ता. अरे रुकमी नारी, ये तो बता, तू अठे कब आई और क्यों आई? चल खेसो, बापु की दब आईते नहीं है. अरे अरे, अच्छा, तो बापुरी सेवा खाते छोडी अठे आई है. अच्छा बहाना मिल गयो है, गाउवालों से असलियत छुपाने का. अर थारे साथ रसाड ना आई, क्यों? जिस थाकुर को रसाल को बेच दियो है, उसने रसाल को आने की इजाज़त ना दिक्या है. मार से, चला जाए ऐसे, बड़ना मैं इस कुले से तारसार बढ़ दूगा. ये तील भर को चीचरो मनने आख्यां दिखावे है, कौन है तू, भगवार किशन, जो अपनी जीजी की लाज बचाने मारे साथ लड़ने आयो है, अब दोल के करेगा, मारा सर फोड़ेगा, या हाथ काट लिएवेगा, बहुर, चांचे मार दूँगा. मेरी पतनी काहत, नहीं तो चांखरा है ना, वही कार दूँगा. टने चांवार दो चांवार, लगवार को मारे साथ लाजा जो चांवेगा, वही कारे घचाने मारी WWE. ओने पतनी काहत, नहीं य तो फिके लड़ा है।。